दोस्तों, भारत रूस से एक टेक्नोलॉजी पाने के लिए पिछले कई दशकों से प्रयास कर रहा था, लेकिन रूस भारत को सिर्फ डिफेंस ट्रेड पार्टनर ही समझ रहा था। लेकिन अचानक से रूस को अकल आ चुकी है और रूस ने डिसाइड किया है कि भारत को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की जाएगी। इसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग बेस भारत के अंदर सेटअप किए जाएंगे। और आप ये बात जानकर के हैरान हो जाएंगे कि इसके पीछे चाइना, अमेरिका और पाकिस्तान इन्वॉल्व हैं और एक नई जियोपॉलिटिक्स चल रही है, जिसके बाद रूस को ये बड़ा डिसीजन लेना पड़ा है। पूरी डेवलपमेंट क्या है इस वीडियो में समझते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, रिसेंटली एक बड़ा खुलासा किया गया था जहां पर बताया गया था कि रशिया यूक्रेन के बीच में जो वॉर चल रहा है वहां पर कहीं ना कहीं यूक्रेन को जो वेपन्स की सप्लाई है वो पाकिस्तान की तरफ से भी की गई है। और इस बात को लेकर के रशिया काफी ज्यादा नाराज हुआ और रशिया कोई एक्शन ले पाता उससे पहले ये डिसीजन आ गया कि 15 नवंबर 2023 को चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन एक इंपॉर्टेंट मीटिंग करने वाले हैं कैलिफोर्निया में, जिसमें दोनों ही देश जो दोनों के बीच में एक लंबे वक्त से चल रहा साइलेंट वॉर है इसको भी डिस्क्लोज कर सकते हैं और दोनों ही देश कई ऐसे बड़े फैसले ले सकते हैं जो आगे चल के भारत, रशिया, जापान, कोरिया और ताइवान जैसे देशों पर भारी पड़ सकते हैं। जहां पर अगर अमेरिका की बात की जाए तो अमेरिका की चाइना से यही शिकायत थी कि वो उनके मिलिट्री ऑपरेशंस को और ज्यादा एक्सपेंड नहीं होने दे रहे हैं। इसके अलावा अमेरिका के अंदर बढ़ रही हैकिंग, अमेरिका को लो क्वालिटी गुड्स एक्सपोर्ट करना और अमेरिका के ऊपर हर तरीके से नजर रखना, ये सारी चीजें चाइना की तरफ से परफॉर्म की जा रही थी। और इसी बात से अमेरिका नाराज हुआ और धीरे धीरे चाइना के ऊपर मल्टीपल सैंक्शंस लगाने शुरू कर दिए, जिसके बाद दोनों ही देशों के बीच में जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस थे वो बिगड़ने शुरू हुए और धीरे धीरे इसने साइलेंट वॉर का रूप ले लिया। लेकिन अब जब अचानक से रिपोर्ट सामने निकल के आई है कि शी जिनपिंग और जो बाइडन एक इंपॉर्टेंट मीटिंग करने जा रहे हैं, तो इससे रशिया को एक झटका लगा है, क्योंकि रशिया कहीं ना कहीं अभी बड़ा साथ दे रहा था चाइना का, लेकिन चाइना ही अब अमेरिका के साथ हाथ मिला रहा है। और एशिया में अगर रशिया को अपनी एक स्ट्रॉन्ग पकड़ बनानी है तो भारत के साथ उन्हें मिलकर ही काम करना होगा। देखिए, रशिया की बात की जाए तो भारत में आयात होने वाले जितने भी डिफेंस इक्विपमेंट है उनका 45% हिस्सा हम रशिया से ही आयात करते हैं और रशिया ने भारत का कई बार मुसीबत के समय में साथ भी दिया है। इसके अलावा रशिया की मदद से भारत ने कई प्रकार के फाइटर जेट, टैंक्स और मल्टीपल हथियार बनाने की प्रक्रिया शुरू की है। लेकिन आज रशिया ने एक बड़ा डिसीजन लिया है जहां पर अब भारत को अगला एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइलों की आपूर्ति के लिए लोकल मैन्युफैक्चरिंग की टेक्नोलॉजी सौंपने जा रहा है। यहाँ पर कई प्राइवेट और पब्लिक कंपनियां पार्टिसिपेट करेंगी जो रशिया के लिए बड़े स्केल पर मैन्युफैक्चरिंग करेंगी और इससे न सिर्फ डोमेस्टिक मार्केट को टारगेट किया जाएगा बल्कि इंटरनेशनली जहां पर भी रशिया अपने वेपन्स एक्सपोर्ट करता है भारत से सीधे एक्सपोर्ट किए जा सकते हैं। कुछ ही समय बाद रशिया भारत को मल्टीपल लाइसेंस ट्रांसफर कर देगा, जिसके बाद भारत आसानी से इन टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल कर सकता है। और ऐसा पहली बार नहीं है, इसी साल भारत और रूस ने मिलकर के भारत में A K two zero three assault rifle का प्रोडक्शन शुरू किया है भारत के उत्तर प्रदेश में। लेकिन रशिया जो काफी ज्यादा झुका हुआ था चीन की तरफ, अब उसका झुकाव भारत की ओर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और यदि बात की जाए अमेरिका और चाइना के बीच में होने वाली मीटिंग से भारत को क्या नुकसान हो सकते हैं, तो पहली चीज कि अगर अमेरिका और चाइना अपने रिलेशंस को पहले से बेहतर कर लेते हैं तो भारत ने जो भी बड़ी इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट की है इलेक्ट्रॉनिक्स को लेकर के, ईवीज और मल्टीपल सेक्टर्स के लिए, ये फिर से चाइना की ओर डाइवर्ट हो सकती हैं। और भारत का जो दुनिया में मैन्युफैक्चरिंग हब बनने का सपना है वो शायद थोड़ा लेट हो सकता है इन दोनों देशों के क्लोज आने से, लेकिन ये सिर्फ संभावना है। चाइना अपनी हरकतों से कभी बाज नहीं आएगा। आप इस पूरे मुद्दे पर क्या सोचते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।